हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है IndependentAcademy पे। और दोस्तों, IndependentAcademy आपको छोटे-छोटे वीडियो प्रोवाइड करेगा जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और उस वीडियो को अगर आप देखते हैं तो मुझे नहीं लगता कि उस वीडियो को देखकर उस टॉपिक के रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम होने वाली है। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है stopping sight distance. Stopping sight distance एक transportation का टॉपिक है और इससे बहुलता बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं आपको SSC JE में, rrbje में और बहुत सारे स्टेट लेवल के जेई एग्जाम में। तो पहले हम पता करते हैं कि Stopping Sight Distance होता क्या है, इसका क्या यूज है, इसका क्या डेरिवेशन है। तो वन बाय वन हम लोग धीरे-धीरे देखेंगे कि इसके, इससे कैसे प्रश्न आते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को अवगत करवा, करवा देना चाहता हूं कि अगर ये वीडियो आप देख, पूरा वीडियो देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको कुछ ऐसा कुछ प्रॉब्लम आने वाला है। तो चलते पहले पता करते हैं कि Stopping Sight Distance होता क्या है। तो इसका डेफिनेशन कहता है कि the minimum length of road required from a specific height above the carriageway to avoid the collision. जी हाँ, the minimum length of road required from a specific height above the carriageway to avoid collision. अब इस डेफिनेशन को हम लोग समझने के लिए इसके डायग्राम पे चलते हैं, क्योंकि डायग्राम से ही हम लोग इस डेफिनेशन को अच्छे तरह से समझ भी सकते हैं। दोस्तों, इस डायग्राम में आप देख रहे हो कि एक गाड़ी है, एक व्हीकल है और ये कैरिज प्लेन पे चल रहा है और जो सामने उसका सामने एक ऑब्जेक्ट है। तो उस व्हीकल में एक ड्राइवर उसको देखना होगा कि उस ऑब्जेक्ट को कोलिजन ना कर पाए। तो पहले कितने पहले वो ब्रेक लगाए कि वो ऑब्जेक्ट ब्रेक लगाने के बाद कुछ डिस्टेंस अगर ट्रेवल करता है व्हीकल तो कोलिजन तक ना हो पाए। तो हम आप देख रहे हैं कि ये हाइट है, ड्राइवर बैठा हुआ है, इसका हाइट 1.2 मीटर हाइट है, ठीक है। और यहाँ पर से आप देख रहे हो कि एक प्लेन गया है और एक सामने आपको ऑब्जेक्ट दिख रहा है जिसकी हाइट 1.15 मीटर है और बीच में जो लेंथ आपके यही आपको होगी Stopping Sight Distance. आप अच्छे से डायग्राम को देख लो। Stopping Sight Distance को भी शॉर्ट में एसएसडी लिखा हुआ है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है और मुझे नहीं लगता कि आपको कोई इसमें प्रॉब्लम आने वाली है। सवाल उठता है कि एसएसडी बराबर होता क्या है? तो एसएसडी बराबर होता है lag distance plus braking distance. जी हाँ, एसएसडी बराबर lag distance plus braking distance. और पहले ही मैंने बता, बता दिया है कि एसएसडी का मतलब क्या होता है, Stopping Sight Distance. एक शब्द आता है इसमें टोटल रिएक्शन टाइम।
तो टोटल रिएक्शन टाइम बराबर होता है perception time plus braking reaction time. अब दोस्तों दोस्तों आपको दिमाग में घूम रहा होगा कि परसेप्शन टाइम क्या होता है। तो दोस्तों जैसे कि आप गाड़ी चला रहे हो और बीच में देखा कि आपका एक ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो वहां पर आपको आप, आप सोच रहे हो ब्रेक अप्लाई करने का। तो अब जैसा कि आपने देखा एक ऑब्जेक्ट बीच में आया, फिर आपने सोचा कि हमें ब्रेक लगा देना चाहिए, तो इस समय को, पूरे समय को क्या कहते हैं हम लोग, परसेप्शन टाइम कहते हैं। और फिर क्या है, एक और है ब्रेक रिएक्शन टाइम। तो ब्रेक रिएक्शन टाइम वो होगा कि जब आपने सोचा फिर आपने ब्रेक लगा दिया तो उसको बोलते हैं ब्रेक रिएक्शन टाइम। और टोटल अगर दोनों को अगर हम परसेप्शन टाइम और ब्रेक रिएक्शन टाइम को जोड़ देते हैं तो हमारा आ गया टोटल रिएक्शन टाइम। दोस्तों मैंने पहले ही बता चुका है, बता चुका हूं मैंने कि एस एस टी बराबर क्या होता है, lag distance plus braking distance. तो जैसे कि आपने LagDistance निकाला कि आपका वेलोसिटी भी था और टोटल टाइम आपका क्या लगा था, टी था, तो आपका LagDistance हो गया वी टी, क्योंकि जैसे आप जानते हो कि दूरी बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। उसी चीज को मैंने यूज किया कि वेलोसिटी इंटू टाइम आपका दूरी निकल गया। अब आपको निकालना है BreakingDistance. और दोस्तों ये भी आप जान लो कि अगर कहीं पर आपको स्पीड ना दे रहे दे रखे तो वो क्या करना है कि टाइम को 2.5 सेकंड लेना है, क्योंकि आपको वहां पर तो टाइम दिया नहीं हुआ है। अगर दिया रहे तो आपको जो दिया रहे उससे करना है, लेकिन अगर नहीं दिया रहे तो टाइम को 2.5 लेना है। चलिए, जैसे कि दोस्तों आपका जो व्हीकल था शुरुआत में पहले यहाँ था, इसका व्हीकल होगा तो इसका कोई वेलोसिटी भी होगा, और चूंकि ये रोड पे चल रहा है तो आप जानते हो कि फ्रिक्शन लगता है, फ्रिक्शनल फोर्स एफ है, और क्योंकि ये आपने यहाँ ब्रेक लगाया है, रुकते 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 यहाँ तक पहुंच गया, तो यहाँ पर तो इसका अगर रुक गया है तो वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, और यहाँ से इसका दूरी एल होगा, ठीक है। इसी को हम BreakingDistance कहेंगे। अब हम लोग देखते हैं कि BreakingDistance हम लोग कैसे न्यूमेरिकली निकाल सकते हैं, क्योंकि मैथमेटिकल मेथड है लेकिन बहुत आसान मेथड है, ये आप देख लो। हम लोग BreakingDistance को निकालने के लिए वर्क एनर्जी प्रिंसिपल का यूज करेंगे, और जो कि हम जानते हैं कि वर्क एनर्जी प्रिंसिपल बराबर क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी बराबर वर्क डन। तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी बराबर वर्क डन होता है, और काइनेटिक एनर्जी का हमारा फॉर्मूला जैसे आप जानते हैं कि one by two M V square होता है। चूंकि अगर मान लिया जाए गाड़ी यहाँ पर था, मान लो दोस्तों गाड़ी यहाँ पर था, तो इसका क्या वेलोसिटी अगर भी होगा तो इसका काइनेटिक एनर्जी हम लोग कैसे लिखेंगे, one by two M V square. अगर गाड़ी यहाँ पर पहुंच गया तो इसका काइनेटिक एनर्जी कैसे लिखेंगे, one by two M V square, लेकिन हमें वेलोसिटी जीरो हो गया तो इसका काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगा। और इसका वर्क डन कितना होगा, क्योंकि फ्रिक्शनल फोर्स इसमें लगा हुआ है, एक मैंने बताया कि इसमें फ्रिक्शनल फोर्स लगा हुआ है, और कितने दूरी तक, एल डिस्टेंस तक, तो इसका वर्क डन कितना हो जाएगा, एफ इंटू एल।
जैसे कि मैंने बताया था कि यहाँ पर वेलोसिटी जीरो है, इसलिए मैंने यहाँ पर direct one by two M V square लिख दिया और एफ इंटू एल लिख दिया है। अब चूंकि आपको पता होगा फ्रिक्शनल फोर्स बराबर क्या होता है, coefficient of friction F into W. W क्या होता है, नॉर्मल, नॉर्मल एक फोर्स लगता है, डब्लू बराबर हम लोग एम जी भी जानते हैं। इसलिए दोस्तों काइनेटिक एनर्जी बराबर हो जाएगा one by two M V square. और चूंकि मैंने बो-, मैं बोल चुका हूँ कि यहाँ पर क्या होगा, फ्रिक्शनल फोर्स है तो फ्रिक्शनल फोर्स का जो एफ इंटू एम जी लिख देंगे, क्योंकि डब्लू बराबर एम जी होता है तो F into M G और इंटू एल। और इसको डायरेक्ट आप सॉर्ट आउट करोगे तो इसका जो आ जाएगा एल बराबर वी स्क्वायर बटा टू एफ जी। और आप जानते हो कि एस डबल डी बराबर क्या होता है, LAG DISTANCE प्लस BREAKING DISTANCE, और LAG DISTANCE को आपने वेलोसिटी इंटू टाइम कर दिया था पहले ही। और आप जानते हो कि जो आपका BREAKING DISTANCE आया वी स्क्वायर बटे टू एफ जी, और तो इसी को हम लोग एक अरेंज कर देंगे तो V into T plus V square plus two V square by two F G. तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर और कमेंट करना जरूर भूल जरूर करें।